नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं इस अपने जो ये पौधा है, मैं इसकी आज कटिंग करने जा रहा हूँ। कटिंग करने का अभी कोई टाइम नहीं है, लेकिन इसका इतना फुटा हो चुका है छः महीने का ही पौधा है, करीब दस फुट की हाइट ये ले चुका है और इत, इतनी ग्रोथ है इसके अंदर। इसका जो तना है ये वाला, ये देखिए, ये भी इतना मजबूत नहीं है और ये कहीं डैमेज ना हो जाए, अपने आप पत्तों के वजन से टूट ना जाए, इसकी मैंने कटिंग आज करनी ही पड़ेगी। ये देखिए किस तरह फुटाव पे चला हुआ है। ये देखिए साथियों, करीब छः से सात महीने का पौधा है ये। आज मैंने इसकी कटिंग करनी पड़ेगी, यही मैं आपको शेयर करना चाह रहा था। मैं मैंने कटिंग इसकी आरंभ करने स्टार्ट कर चुका था, लेकिन मैंने ध्यान आ कि मैं इसकी वीडियो बनाऊं और आप लोगों को शेयर करूं ताकि इसको मैं आपसे दिखा सकूं। ये बीजू पौधा है, कितने समय में इस पर फल आएगा, कैसे इसका फुटाव चल रहा है, क्या क्या मैं इसमें डालता हूँ। मैं पहले भी इसकी वीडियो बना चुका हूँ। फुटाव की बात करें तो ये देखिए मेरे साथियों, हर पत्ते पर इसकी टहनी चलती है। मैं इसे गवर्नमेंट नर्सरी से लेकर आता, हर पत्ते पर इसकी, ये देखिए किस प्रकार हर पत्ते पर इसकी फूट टहनी चलती है। ये वैरायटी तो उन्होंने मुझे बताई नहीं, ना इनको खुद मालूम थी ये कौन सी वैरायटी है, फलाने पर ही पता चलेगा शायद। ये फुटाव बहुत अधिक मात्रा में पड़ता है, हर पत्ते पर इसकी एक टहनी निकल आती है और आगे चलती है। अगर मैं इसको, जैसे ये टहनी है, अगर मैं इसको ऐसे यहाँ से कट कर देता हूँ तो इसी में बहुत सारी टहनी निकल, पत्ते के साथ, हर पत्ते के साथ इसकी टहनी आरंभ हो जाती है। और अधिक पत्तों का वजन होने के कारण मैंने इसकी कटिंग करनी पड़ रही है। फल तो शायद अभी बीजू पौधा अभी नहीं आएगा और ना ही मुझे अभी फल की लालसा है, लेकिन अब मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य है, इस तने को मजबूत करना। मैंने इसे सपोर्ट भी किया था, ये रस्सी मुझे नहीं मिली थी, तार का सपोर्ट कर दिया, तार ये यहाँ से इसका कट करना शुरू कर देगा। ये मैं इसको हटा दूंगा कटिंग करने के बाद। इसी वजह से मैं इसकी कटिंग कर रहा हूँ ताकि ये इसका जो तना ये मजबूत हो जाए। देखिए वैसे बहुत मतलब फुलाव पर है, बहुत इतना मैंने आज तक जो पौधे लगाए ना, इतने कम समय में इतना मोटा तना किसी पौधे का बना नहीं है, लेकिन ये मुझे पौधा बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसका फल कब आएगा मैं भी इंतज़ार कर रहा हूँ, आपको शेयर करूँगा तब इसका जब फल आएगा।
साथियों, बस मेरा उद्देश्य यही था ताकि मैं समय समय पर इसकी वीडियो आपको अपडेट करता रहूँ, आपको पता लगे। अगर किसी पौधे की सक्सेस देखनी है तो उसकी पूरी लाइफ की वीडियो देखनी चाहिए साथियों। अगली वीडियो तक, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार साथियों, धन्यवाद।